मैं शिलाजीत के ऊपर जब भी वीडियो बनाता हूँ तो उसमें ढेर सारे कमेंट्स महिलाओं के भी होते हैं कि क्या महिलाएँ भी शिलाजीत का प्रयोग कर सकती हैं? तो इसका जवाब है हाँ। और मैं कहूँगा पुरुषों से ज़्यादा महिलाओं को शिलाजीत की अधिक आवश्यकता है। एक नहीं, दो नहीं, बल्कि ग्यारह आपको ऐसे कारण बताऊँगा कि महिलाओं को शिलाजीत का सेवन क्यों करना चाहिए। सबसे पहला कारण, शिलाजीत में पाए जाते हैं ढेर सारे मिनरल। ये तत्व ना केवल आपके शरीर को ज़रूरी पोषण देने का काम करते हैं, बल्कि आपके एनर्जी लेवल को भी बढ़ाते हैं। आप खुद सोच कर देखिए, सारे दिन काम कर करके आप थक जाती हैं, तो शिलाजीत का प्रयोग करके देखिए, आपके ऊर्जा के स्तर में आपको स्पष्ट वृद्धि अनुभव होगी, आप ज़्यादा एक्टिव खुद को महसूस करेंगे। दूसरा कारण, शिलाजीत में होता है कैल्शियम और मैग्नीशियम। ये मिनरल आपकी हड्डियों को मजबूती देने का काम करते हैं, ओस्टियोपोरोसिस के खतरे को कम करते हैं। हड्डियों की कमजोरी और दर्द से छुटकारा पाना चाहते हैं तो शिलाजीत को अपनी डाइट में शामिल जरूर कीजिए। खास तौर पर मेनोपॉज के पश्चात बोन वीकनेस में शिलाजीत का कोई मुकाबला नहीं। तीसरा कारण, बहुत बार मिनरल डेफिशिएंसी के चलते महिलाओं में हार्मोनल इंबैलेंस की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। ऐसी स्थिति में शिलाजीत के प्रयोग से हार्मोनल बैलेंस को बनाए रखना बहुत आसान हो जाता है। पीरियड्स रेगुलर होना प्रारंभ हो जाते हैं। मेनोपॉज के नजदीक या मेनोपॉज के बाद हार्मोन्स के इंबैलेंस के चलते होने वाले दुष्प्रभाव से भी बचाने में शिलाजीत बहुत अधिक लाभदायक रहता है। चौथा, शिलाजीत हमारी इम्यूनिटी पावर को इंप्रूव करता है, बीमारियों से लड़ने की ताकत को बढ़ाता है, तो जिसके चलते आप कम बीमार पड़ते हैं। पांचवा कारण, शिलाजीत आपकी फर्टिलिटी पावर को इंप्रूव करता है। जी हाँ, ये ना केवल पुरुषों की फर्टिलिटी पावर को इंप्रूव करता है, बल्कि महिलाओं की फर्टिलिटी पावर को भी बढ़ाता है, उनकी रिप्रोडक्टिव हेल्थ को ये सपोर्ट करता है। और जैसा मैंने आपको पहले बताया था कि शिलाजीत के प्रयोग से महिलाओं के हार्मोनल बैलेंस को मेंटेन रखना ज्यादा आसान हो जाता है, जिसके कारण भी उनकी फर्टिलिटी पावर इंप्रूव होती है। छठा कारण, शिलाजीत आपकी स्किन को यंग और ग्लोइंग बनाता है। इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज पाई जाती है जो आपकी स्किन को झुर्रियों से बचाने में आपकी सहायता करती है। और शिलाजीत में पाया जाने वाला एंटीऑक्सीडेंट फुल्विक एसिड आपको ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस के डैमेज से बचाता है। सातवां कारण, शिलाजीत मेंटल स्ट्रेस को कम करने में आपकी बहुत अधिक सहायता करता है। इसमें एडाप्टोजेनिक प्रॉपर्टीज पाई जाती है जो आपके शरीर को तनाव से बचाने में आपकी सहायता करती है, आपको मानसिक शांति प्रदान करती है। आठवां कारण, शिलाजीत में आयरन बहुत अच्छी मात्रा में मिलता है जो खून की कमी मतलब एनीमिया से बचाने में आपकी सहायता करता है, आपके हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाने में आपकी मदद करता है, जिससे आप ज्यादा एनर्जेटिक खुद को अनुभव करेंगी। नौवां कारण, शिलाजीत आपकी नींद की क्वालिटी को इंप्रूव करता है। इसके प्रयोग से मेलाटोनिन बूस्ट होता है, जो ज़्यादा बेहतर और गहरी नींद के लिए आवश्यक है। दसवां कारण, शिलाजीत आपकी मेंटल हेल्थ को भी, उसकी कार्य क्षमता को भी बढ़ाता है। ये ज़्यादा बेहतर तरीके से आपको फोकस करने में, कंसंट्रेट करने में हेल्प करता है, जिससे आप अपना काम ज़्यादा बेहतर तरीके से परफॉर्म कर पाती है, आपके कॉग्निटिव फंक्शन को भी इंप्रूव करता है। और ग्यारहवां कारण, ये आपके वजन को कम करने और बढ़ाने दोनों में आपकी सहायता कर सकता है। अगर आप इसे सुबह खाली पेट गर्म पानी के साथ प्रयोग करती हैं तो ये आपके वजन को कम करने में आपकी सहायता करेगा, और अगर इसे गर्म दूध के साथ रात को सोने से पहले प्रयोग किया जाए तो ये वजन बढ़ाने में आपके लिए लाभदायक रहेगा। और इसकी सबसे बड़ी खासियत ये है कि वजन कम करने के साथ साथ ये आपके मेटाबॉलिक रेट को इंप्रूव करता है, जिससे आपका एनर्जी लेवल भी इंप्रूव होता है, आपकी फिजिकल स्ट्रेंथ भी इंप्रूव होती है। तो दोनों ही कंडीशन में आपकी विन विन है। इसके अलावा महिलाओं में यूरिन ट्रैक इन्फेक्शन होने की संभावना पुरुषों के मुकाबले कई गुना अधिक होती है, क्योंकि पुरुषों के मुकाबले उनका यूरिन ट्रैक बहुत छोटा होता है। तो ऐसी स्थिति में शिलाजीत का नियमित प्रयोग उनके लिए बहुत अधिक लाभदायक रहेगा, खासतौर पर फ्रीक्वेंट यूटीआई की कंडीशन। और एक खास बात और, डायबिटीज की अवस्था में आने वाली वीकनेस शिलाजीत के प्रयोग से निश्चय ही दूर हो जाती है। पुरुषों के समान महिलाओं में भी शिलाजीत का प्रयोग डायबिटिक पेशेंट्स के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद रहता है हर तरह की वीकनेस में। यहाँ मैं एक बात अवश्य जोड़ना चाहूंगा, बहुत सारी महिलाओं के मन में शिलाजीत को लेकर एक मिथ्या धारणा ये है कि इसके प्रयोग से हमारे शरीर में टेस्टोस्टेरोन का लेवल बढ़ जाता है, क्योंकि पुरुष इसका प्रयोग अपने टेस्टोस्टेरोन लेवल को बढ़ाने के लिए करते हैं। पर मैं आपको स्पष्ट शब्दों में यह बता देना चाहूंगा कि शिलाजीत के प्रयोग से हमारे टेस्टोस्टेरोन लेवल को सीधे-सीधे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, बल्कि शिलाजीत में पाए जाने वाले मिनरल्स के कारण पुरुषों के शरीर में टेस्टोस्टेरोन का प्रोडक्शन इंप्रूव होता है, वो नेचुरल एनवायरनमेंट तैयार हो पाता है, जिससे वो शरीर में ज्यादा बेहतर तरीके से बन पाता है, जबकि महिलाओं के साथ ऐसा नहीं होता। तो आप ये बात दिमाग से निकाल दीजिए। मैं अपनी प्रैक्टिस में महिलाओं और पुरुषों दोनों को ही शिलाजीत का प्रयोग बहुत अधिक करवाता हूं और मुझे बहुत ही अच्छे परिणाम दोनों में ही प्राप्त होते हैं। अब सवाल ये उठता है कि कौन सा शिलाजीत लेना चाहिए, तो मैं रेकमेंड करता हूं कृष्णा शिलाजीत, जिसे खास तौर पर महिलाओं के लिए प्रोसेस किया गया है। इसे अपनी डाइट में शामिल कीजिए और इसके अद्भुत लाभ को स्वयं अनुभव कीजिए। इसके साथ आपको एक स्पून मिलती है। इतनी मात्रा में गर्म दूध या गर्म पानी के साथ दिन में एक से दो बार इसका प्रयोग पर्याप्त रहता है लाभ के लिए।